जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सात और 8 मार्च 2023 के धनु राशिफल के बारे में। जानेंगे धनुराशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा, ग्रह नक्षत्र आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे और जानेंगे सात मार्च को होलिका दहन कब होगा, इसके लिए शुभ संयोग और महत्व के बारे में। हर साल होली का त्योहार फागुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। इस बार होली का त्योहार सात मार्च दिन मंगलवार को है। होली को खुशियों और रंगों का त्योहार कहा जाता है। होलिका दहन को छोटी होली के रूप में मनाया जाता है। इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी और इस साल होलिका दहन सात मार्च दिन मंगलवार को है। होलिका दहन का समय शाम छह बजकर चौबीस मिनट से शुरू होगा और रात आठ बजकर इक्यावन मिनट तक होगा। यानी दहन का जो शुभ मुहूर्त होगा सिर्फ़ दो घंटे सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इसी अंतराल में अनुष्ठान करना शुभ रहेगा। और आठ मार्च को रंगों का त्योहार है, जिस दिन लोग एक दूसरे को रंग और गुलाल लगाकर गले मिलते हैं और अपने गिले शिकवे भी दूर करते हैं। तो ऐसे में इन दो दिनों में चंद्रमा आपके नवम और दसम भाव में विराजमान होगा। जब चंद्रमा आपके नवम भाव में होगा तो यहाँ से आपकी तृतीय भाव पर दृष्टि डालेगा तो भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा। इस दौरान पिता का, गुरुजनों का, घर में बड़े परिवार का, भाई बहनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी और घर में एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव बढ़ेगा। आपसी संबंध बहुत मज़बूत होंगे। आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और परिवार में खुशी का माहौल होगा। जब चंद्रमा आपके दसम भाव में होगा तो इस दौरान व्यवसाय में भी अच्छा फ़ायदा होगा और यहाँ से पूर्ण दृष्टि चतुर्थ भाव पर होगी, जिससे आपको माता के साथ संबंध अच्छे होंगे और माता की ओर से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। वाहन सुख की प्राप्ति होगी, भवन भूमि आदि से अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। ये दो दिन खुशियों भरे होंगे, परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे, दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माता।